साथियों, आप सभी को नमस्कार। मेरा नाम Satish Kumar. साथियों, आज जो है हम गांव में हैं, थोड़ा आवाज़ हो सकता है साइड से आए तो उसके लिए हमें जो है कि माफ़ कीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज स्टार्ट करते हैं। बहुत ही अच्छा टॉपिक है नींद को लेकर के। रात को नींद की समस्याएँ बहुत लोगों को आने लगती है। मतलब जो OCD सफ़र है, मानसिक समस्याएं से सफ़र कर रहे हैं, बहुत ऐसे लोग हैं जिनको कि नींद की समस्याएँ आती हैं। तो आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे और प्रैक्टिकल वे में जो है कि समझने का प्रयास करेंगे नींद क्या है, नींद क्यों ज़रूरी है और नींद के लिए क्या करें जिससे कि अच्छी तरह से नींद आए। दोस्तों, ये चीज़ समझने का प्रयास करेंगे। तो आज जो है कि सबसे, हाँ, इससे पहले एक चीज़ हम बताना चाहते हैं दोस्तों, मेरा चैनल जो है कि एक और जो है कि ब्लॉग है, मतलब दिन भर हम क्या करते हैं, दिन भर जो है कि हम अब अभी जैसे गांव में है तो गांव के जो है कि वीडियो बनाते हैं, ये भी चीज़ करते हैं, जो कि एक OCD सफ़र होने के नाते हम अपने डर को, भय को दूर कर करके जो है कि मतलब वीडियो बना रहे हैं। सबके फैमिली के साथ, फिर कहीं बाहर जा रहे हो, वहाँ पर कहीं बस पे जा रहे हैं, कहीं मार्केट घूम रहे हैं, तो सब जगह का वीडियो बना बना के वहाँ पर डालते हैं। उससे क्या होता है, हमारा फियर जो कैमरा का फियर होता है लोगों के बीच में, फेसिंग फियर, पीपल का जो फियर जो होता है वो दूर होता है दोस्तों। तो वहाँ पर आपको वो भी चीज़ समझने को मिलेगा कि हम वहाँ पर मेरा जो ब्लॉग है, आपको ब्लॉग का चैनल का यहाँ पर दिखाई भी दे रहा होगा, सतीश राजा डॉट ब्लॉग से सर्च करेंगे, मेरा वहाँ पर चैनल आ जाएगा, फोटो आ जाएगा, आप लोग वहाँ देख सकते हैं। तो चलिए आज नींद की समस्या पर बात करते हैं दोस्तों, क्योंकि नींद का समस्याएँ जो है कि पूरे वर्ल्ड में जो है ना, मतलब जो है कि बढ़ते जा रहा है। ये चिंताएँ, घबराहट, जिसके कारण से क्या हो रहा है कि नींद का चन, नींद जो है कि लोगों को देर देर रात तक नहीं आना, ये सब हो रहा है। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि नींद, नींद क्या है। जब हम लोग रात में जब सोते हैं, अगर हम लोग सोने का बार-बार प्रयास करते हैं तो क्या नींद आ जाएगी? उससे आती है क्या दोस्तों? नहीं आती है नींद। नींद कब आ जाती है? जब हम लोग सो गए, छोड़ दिए, मतलब अपने थॉट को भी, सब चीज़ को छोड़ दिए, तो कब नींद आ गई किसी को पता नहीं चलता है। नींद एक्चुअली में कब किसको आ गया थोड़ा किसी को पता चलता है। अपने आप थॉट फ्री, थॉट को छोड़ दिए, मतलब कि जो आ रहा है या जो भी चीज़ चल रहा है, जो भी चीज़ जो है कि मंथन करना छोड़ दिए, तो उसके बाद नींद आ जाता है। तो नींद नहीं आने का मेन कारण क्या है दोस्तों, कि OCD के दौरान, मानसिक समस्याओं के दौरान जो है कि डॉट चलता है, ठीक है। डॉट आने के बाद, डॉट कुछ भी आ सकता है, जिसको आपको जिस चीज़ से भी रिलेटेड समस्याएं चल रही हो तो उस चीज़ के रिलेटेड डॉट आएगा। और आपको डॉट के वजह से क्या होगा, मन इतना जो है कि कनिंग है, मन इतना जो है कि मतलब कनिंग रहता है, जिसके कारण से क्या होता है वो तुरंत डरने लगता है। वो ठाउट, क्योंकि मानसिक समस्या के दौरान, OCD के दौरान निगेटिव थॉट आते हैं। निगेटिव थॉट आते हैं जिसके कारण से क्या होता है कि डरने लगते हैं, जिनके कारण से डरने के कारण से जो वहाँ पर भी कुछ कंपल्सन, क्योंकि माइंड जैसे हम आँख बंद किए, ठीक, जैसे आँख बंद किए तो रात में सोए हुए हैं लेकिन सोने का प्रयास कर रहे हैं, नींद नहीं आ रही है, तो आँख बंद किए तो माइंड में इमेज चलता है, ठीक है, माइंड इमेज चलता है। बहुत लोगों को वो सपना में भी जो है कि वो चीज़ दिखाई पड़ने लगता है, जो चीज़ की आप सोते वक्त ही बार बार जो है कि सोच रहे होते हैं। तो ये क्या होता है, माइंड में इमेज चलता है, क्योंकि माइंड तो हर समय काम करते रहती है। आप सो जाते हैं लेकिन आपका सबकॉन्शियस माइंड नहीं सोता है दोस्तों, वो हर समय काम करता है, क्योंकि वो हार्ट को चलाता है, वो हमारे हाथों, हम हमारे ब्रेथ को चलाता है, खाना पचाता है, सब चीज़ करता है वो। तो सबकॉन्शियस माइंड जो है कि चलते रहता है। हमारा कॉन्शियस माइंड भले सो जाता है लेकिन लेकिन सबकॉन्शियस माइंड नहीं सोता है, वो हर समय काम करते रहता है। जब तक हम लाइफ में जीवित रहते हैं तब तक वो हमारा काम करते रहता है। तो इस बात को समझने का ज़रूरी है। और यहाँ पर जो है ना, जो रात को नींद की समस्या आती है, यहाँ पर समझना होता है कि हम लोग वर्किंग थ्रू द माइंड तो कर रहे हैं लेकिन वर्किंग ऑन द माइंड नहीं करने का ज़रूरी काम नहीं, नहीं आता है। वर्किंग OCD को जो है ना, ये नींद की समस्या को ठीक करने के लिए वर्किंग ऑन द माइंड काम करना होगा दोस्तों। वर्किंग ऑन द माइंड क्या होता है, जैसे कि मान लेते हैं कि कोई चीज़ के बारे में हम जानें, कोई चीज़ के वर्किंग ऑन द माइंड तो आता है व्हाट इज़ थॉट, थॉट क्या होता है, थॉट का वैल्यू क्या है हमारे लाइफ में, फिर उसके बाद फीलिंग क्या है, इमोशन क्या है, ये सब चीज़ जानना। और यहाँ पर जो नींद लाने का सबसे अच्छा तरीका है दोस्तों, रात में अगर सोने जाते हैं तो दो तीन चीज़ अवॉइड कीजिए। सबसे पहले पहला चीज़ है, जब आप सोने जाते, जैसे आपको 10 बजे सोने के जाना है तो उससे 2 घंटा या डेढ़ घंटा पहले आज मोबाइल को छोड़ना होगा दोस्तों। कम से कम 1 घंटा पहले ज़रूर छोड़िए मोबाइल को, क्योंकि मोबाइल नहीं छोड़िएगा तो फिर आपको दिक्कत होगी। फिर आप, क्योंकि सेरोटोनिन जो बनता है हम लोग का आँखों के अंदर ना, हमारी सेरोटोनिन केमिकल जो बनता है ना, वो बनना बंद हो जाता है मोबाइल के रोशनी के कारण से। तो इसके लिए जो है कि मोबाइल को आप छोड़िए। दूसरा चीज़ जो है कि आप रात को खाना खाना चाहिए। जब, जब खाना खाते हैं तो उससे जो है कि आप खाना, खाना जो खाते हैं, जैसे आप सोने जाते हैं 2 घंटा पहले खाना खा लीजिए, जिससे क्या होगा आपको अच्छी नींद भी आएगी। तीसरा चीज़ है कि ग्रेटिट्यूड की भावना, ये चीज़ तो है कि आपको अवॉइड करना है कि खाना जो है कि तुरंत नहीं खाना, खाना पहले खाना, ये दो चीज़ हुआ। और एक चीज़ और कीजिए जो कि बहुत ही जो है कि आपको आगे तक ले जाएगी, ग्रेटिट्यूड की भावना। दिन भर में ऐसा कुछ ना कुछ ज़रूर होता है दोस्तों, आप कितने मानसिक समस्या से ग्रस्त हैं लेकिन दिन भर में कोई ना कोई कुछ एक दो भी चीज़ जो है कि आपके साथ हुआ होगा जो आपके लिए अच्छा होगा, या आपके घर में कुछ अच्छा सामान लाया होगा आपके लिए, कोई आपके लिए कुछ खरीद के लाया होगा, या कुछ अच्छा चीज़ हुआ होगा आपके लाइफ में, वो चीज़ को जो है ना मतलब रात में ग्रेटिट्यूड कीजिए। अपने शरीर के लिए ग्रेटिट्यूड कीजिए कि जिसके द्वारा हम चल फिर रहे हैं। आँखों का ग्रेटिट्यूड कीजिए कि हम लोगों से हम देख पा रहे हैं, मतलब जो भी चीज़ है लाइफ में उसके लिए ग्रेटिट्यूड कीजिए। पाना जो है उसके लिए नहीं, जो चीज़ आपको पहले से मौजूद है। देखिए, जो चीज़ उससे क्या होगा ना कि आपके माइंड के में जो खुशनुमा माहौल बनता है, खुशनुमा माहौल बनता है तो उससे क्या होता है दोस्तों कि आपके अंदर जो है कि एक पॉजिटिविटी आती है। जो चीज़ है उसके लिए ग्रेटिट्यूड कीजिए। जैसे आँख है तो आँख से क्या आप देख पा रहे हैं तो उसके लिए ग्रेटिट्यूड हुई है। आप कान है, कान से आप सुन पा रहे हैं, इसके लिए कितने ऐसे लोग हैं जिनको कि अभी आँख का प्रॉब्लम है, किस कितने ऐसे लोग हैं जिनके कान का प्रॉब्लम, आपका जो बॉडी अच्छे तरीके से काम कर रही है, कितने ऐसे लोग हैं जिनको एक हाथ से काम कर रहे हैं। तो ऐसे ऐसे लोग हैं। आप इस चीज़ को जो है कि ग्रेटिट्यूड में लाइए। इससे क्या होगा दोस्तों कि ना आपके अंदर पॉजिटिविटी आएगी, आपके अंदर जो है कि रात में जब सोने जाए तो ये काम करें, या तो लिख ले, लिख ले और बोले भी, दोनों काम करें। इससे क्या होगा, नींद आने में जो है ना आपको बहुत ही सहूलियत मिलेगी। तो ये चीज़ जो है कि हम बताना चाहते थे कि वर्किंग ऑन द भी माइंड करने, हम दूसरा वीडियो बनाएंगे वर्किंग ऑन द माइंड क्या होता है। वर्किंग ऑन द माइंड में जो है कि आप थॉट को समझते हैं, मतलब समझते हैं। जैसे कि हम एक किताब, जैसे हम कोई चीज़ लेके बताते हैं आपको, एक किताब है, ठीक, इस किताब के बारे में हमें जो है कि वर्किंग ऑन द माइंड मतलब क्या हुआ, वर्किंग थ्रू द माइंड मतलब इस किताब को पढ़ करके हमें नॉलेज मिलेगी, ठीक। वर्किंग ऑन द माइंड ये किताब जो है कि इस टॉपिक के ऊपर है, बिजनेस स्कूल है। इसका मतलब क्या है कि इसमें बिजनेस स्कूल के बारे में बताया गया होगा। फिर इसके बारे में मान लेते हैं तुरंत कि हाँ इसके बारे में ये चीज़ दिया होगा। जैसे कि कोई चीज़ है, जैसे मोबाइल है, मोबाइल के बारे में मान लिए कि हाँ मोबाइल के बारे में जो ये समझ लेना कि मोबाइल के द्वारा हम वीडियो बना सकते हैं, गेम खेल सकते हैं, मोबाइल के द्वारा कॉल कर सकते हैं, मोबाइल के द्वारा बहुत अन्य प्रकार का, ये क्या हुआ, मोबाइल के बारे में समझ लेना, ऑन द माइंड, ठीक, समझ लेना, कोई भी चीज़ को समझ लेना ऑन द माइंड होता है। और उससे काम करना मतलब उससे जो मदद से कुछ करना, तो वर्किंग थ्रू द माइंड हो गया वो। तो ये चीज़ समझना होगा कि हमारा फीलिंग, फीलिंग जो ऐसा आता है कैसे आता है। जैसे कि हम एक टीचर के पास जाते हैं, ठीक, जैसे हम एक टीचर के पास जाते हैं उसके लिए पहले रेस्पेक्ट की भावना आ जाता है, मतलब वो चीज़ जो है कि अपने आप आता है, तो वो क्या हुआ, वर्किंग थ्रू द माइंड, ठीक है। लेकिन ऑन द माइंड क्या हुआ कि ये समझ लेना कि मतलब वहाँ जाते हैं तो ये फीलिंग आता है, वहाँ सोच समझ के नहीं ना, मतलब जाते हैं अपने आप आ जाता है, फीलिंग का भावना आ जाता है। दुकानदार के पास जाते हैं वहाँ सामान लेने के भावना आ जाता है, मतलब कुछ सब जगह, मतलब देखिए ना, आपका आप दोस्तों के पास रहते हैं तो अलग भावना होता है, पेरेंट्स के पास रहते हैं तो अलग भावना आता है।
तो ये जो है कि फीलिंग, इस फीलिंग को समझना, फीलिंग क्या है। सभी जगह कहीं भी जाते हैं तो फीलिंग चेंज हो जाता है। फीलिंग कैसे चेंज हो जाता है, ये चीज़ को समझ लेना, ये हुआ working working on the mind, working on feeling change हो जाता है। अपने से जो है कि छोटे के पास रहते हैं तो वहाँ फीलिंग दूसरा टाइप का हो जाता है, अपने से सीनियर के पास रहते हैं तो वहाँ पर जो है कि थाट अलग हो जाता है। इसको कहते हैं वर्किंग ऑन द माइंड को समझ लेना कि ये थाट आ गया, इस थाट के वजह से अब क्या हो रहा है मेरे माइंड में, उसको समझ लेना वर्किंग ऑन द माइंड हुआ। इस चीज़ को समझना जो है कि बहुत ज़रूरी है। इसके बारे में डीपली और जो है कि बात हम करेंगे। वर्किंग ऑन द माइंड बहुत ही लाइफ में ज़रूरी है। आप वर्किंग रात को सोते समय जो है कि मतलब ये विचार आ रहे हैं, तो इस विचार को आ रहे हैं तो क्या होगा, ये समझ लेना कि ये विचार आ गया तब इसकी वजह से ये होने वाला है। ये क्या हुआ, working on the mind. Working on the mind को समझना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। जब आप working mind on the mind को समझने लगेंगे तो धीरे-धीरे क्या होगा कि आपके जो है कि लाइफ में आप सोने भी जा रहे हैं तो आपको अच्छी नींद आएगी दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज हम यहीं पर वीडियो को ख़त्म, यहाँ पर जो है कि वीडियो को जो है कि लास्ट करते हैं कि नींद लाने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों कि सबसे पहले मोबाइल को अवॉइड करना है, फिर उसके बाद आपका जो है खाना थोड़ा पहले खा लेना है। तीसरा चीज़ जो है कि आपको ग्रेटिट्यूड का, ये सबसे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। वो दोनों थोड़ा कम भी हुआ तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये ग्रेटिट्यूड की भावना अपने अंदर अगर पाल लिए, अपने अंदर जो है कि कर लिए, तो आपके अंदर बदलाव आ जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक करने देते हैं। आपको नींद अच्छी आएगी। अगर इससे भी कोई आप नई समस्या सॉल्व हो पा रही है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझे जो है कि हम इस काउंसलिंग ले सकते हैं। Thank you friends, wish you wealth, be happy.